नमस्कार दोस्तों, स्वागत है rptechnicalstudy में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे DMRC के प्रीवियस Paper's की। तो यह पेपर है 13 अप्रैल 2018 का। और दोस्तों अगर सारे पेपर देखना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो आप वहां से सारे पेपर देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, तुल्यकालिक मोटर हमेशा एक समकालिक गति से चलते हैं क्योंकि के मध्य अंतर्घर्षण होती है, अर्थात इंटरलॉकिंग होती है। तो दोस्तों स्टेटर व रोटर फील्ड के बीच में इंटरलॉकिंग होती है। अगला क्वेश्चन है, रोशनी को मापने के लिए निम्नलिखित में से किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों उसके लिए फोटोमीटर अर्थात दीप्तिमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक प्रवाहित धारा शुरुआत में रिक्त स्थान के बाद में कुछ उच्च उच्चतम होती है, तो स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में होती है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, इंटरफेज के बीच का संबंध जिसे एक स्टार या डेल्टा तरीके या फिर दोनों ही तरीकों से जोड़ा गया है, किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों उसे फेज कनेक्शन के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तार की मोटाई को किसका प्रयोग उपयोग करके मापा जा सकता है? तो दोस्तों उसके लिए वायर गेज का प्रयोग किया जाता है, तार गेज का। क्षारीय सेलों में निकल हाइड्रोक्साइड तथा निकल पाउडर का इस्तेमाल किस रूप में किया होता है? तो दोस्तों वह धनात्मक प्लेट के रूप में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नियम के सत्यापन के लिए तांबा और सिल्वर वाटमीटर का वोल्टमीटर का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों फैराडे का दूसरा नियम होता है, फैराडे का सेकंड नियम। अगला क्वेश्चन है, एक तापीय वाल्व आधारित सर्किट है जो इनपुट सिग्नल के आयाम को बढ़ाने में सक्षम है, तो वह है एक एम्पलीफायर, एम्पलीफायर। अगला क्वेश्चन है, वाष्प टरबाइन में एक प्रमुख चालक पर आधारित दो पोल अल्टरनेटर की आवृत्ति उत्पन्न कर सकता है। तो दोस्तों वह 300 आरपीएम व 50 हर्ट्ज, 50 हर्ट्ज आवृत्ति उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन है, कार्बन फिलामेंट लैंप किसका उदाहरण है? तो दोस्तों वह होता है एक उद्दीप्त लैंप अर्थात इन, इनकैंडेसेंट लैंप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बुनियादी सुरक्षा नियमों में से एक है? तो वह है मशीन चलाने के लिए, मशीन चलाने के दौरान कर्मचारी को सावधानी बरतनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किसी द्रव माध्यम से विद्युत प्रवाह करने पर होने वाले रासायनिक परिवर्तनों की प्रक्रिया को कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किसी चुंबक की आकर्षण शक्ति अधिकतम किस पर होती है? तो वह होती है चुंबकीय ध्रुवों पर, अर्थात चुंबकीय पोलों पर। ध्रुवों को पोल भी कहा जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, तुल्यकालिक मोटर में पोलों की संख्या दर्शाने वाला कारक क्या होता है? तो वह होता है आपूर्ति, आवृत्ति और गति, अर्थात फ्रीक्वेंसी और गति। आर्मेचर के प्रोग्रेसिव लैप वाइंडिंग में सामने वाले पिच और पीछे के पिच के बीच का संबंध किसके द्वारा निरूपित किया जाता है? तो वह किया जाता है धनात्मक संकेत के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एक डीसी शंट मोटर के तीन बिंदु स्टार्टर में आर्मेचर वाइंडिंग जल सकता है यदि स्टार्टर हैंडल जल्दी से घुमाया जाता है, तो इसमें करेक्ट होगा जल्दी से घुमाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आमतौर पर लचीले और हल्के होते हैं, तो वह होते हैं नरम पदार्थ इंसुलेटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग सजावटी प्रकाश में किया जाता है? तो दोस्तों वह होता है ड्रम स्विच। किसी पदार्थ के एक सेंटीमीटर की लंबाई तथा एक सेंटीमीटर स्क्वायर अनुभागीय क्षेत्रफल के प्रतिरोध को कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है विशिष्ट प्रतिरोध। दोस्तों विशिष्ट प्रतिरोध को प्रतिरोधकता भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक अच्छे इंसुलेटिंग पदार्थ की मुख्य आवश्यकता है, तो उसकी उच्च विशिष्ट प्रतिरोध होना चाहिए, अर्थात उच्च प्रतिरोधकता होनी चाहिए, इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, एक लाइन का दोष, लाइन दोष का पता लगाने के लिए लिंक पर अर्थ लाइन को तोड़कर निम्नलिखित में से किसे अस्थायी रूप से रख दिया जाता है? तो दोस्तों वह होता है earth line link. F E T अर्थात फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर में वो टर्मिनल जिसके माध्यम से चैनल में बहुसंख्य वाहकों का प्रवेश होता है वह कहलाता है, तो वह होता है स्रोत, स्रोत जिसे सोर्स भी कहते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा मोटर एसी और डीसी दोनों पर काम करने के लिए डिजाइन किया जाता है? तो वह होती है यूनिवर्सल मोटर। Correct answer. अगला क्वेश्चन है, एक समान और स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में कुंडलन को स्थानांतरित करके कुंडलन में प्रेरित ईएमएफ को कहा जाता है। तो दोस्तों वह कहा जाता है गतिशील प्रेरित ईएमएफ। एक कम्यूटेटर के आसन्न क्षेत्रों में जुड़े किसी कुंडली के शुरुआती तथा समाप्ति के छोरों को किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों उन्हें जाना जाता है लैप वाइंडिंग के रूप में। अगला क्वेश्चन है, स्टार कनेक्शन में न्यूट्रल तार के सामान्य पॉइंट से लिया जाता है, तो वह लिया जाता है तीन वाइंडिंग से, तीन वाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, सो शॉर्ट पिच वाइंडिंग विधि में बिना चिंगारी के कुंडलियों की चौड़ाई की चौड़ाई से कम रखी जाती है, किसकी चौड़ाई से कम रखी जाती है? तो दोस्तों वह पोलों की संख्या से कम रखी जाती है, पोल से। अगला क्वेश्चन है, शंट जनरेटर में कोल निम्नलिखित विकल्पों में से किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो दोस्तों वह ऑटोमोबाइल होता है, ऑटोमोबाइल के लिए प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, का उपयोग करके ऐसी आपूर्ति रेखा की आवृत्ति को मापा जाता है? तो वह होता है आप आपूर्ति आवृत्ति मीटर। ऐसी आपूर्ति रेखा की आवृत्ति को आवृत्ति फ्रीक्वेंसी मीटर द्वारा मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ल्यूमिनस फ्लक्स निम्नलिखित तरंगों में से किस तरंग से लगातार निकलने वाली ऊर्जा है? तो दोस्तों वह है प्रकाश तरंग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कुचालक पदार्थ के लिए डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ के माप की जांच की जाती है? तो वह होता है ट्रांसफार्मर ऑयल। निम्नलिखित में से किस तड़ित रोधक में सर्ज अरेस्टर के रूप में छड़ का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों वह होता है rod gap arrester. Next question है, निम्नलिखित में से किस ट्रांसफार्मर स्टार्टर में मोटर 15 एचपी तक का होता है? तो वह होता है star delta star, star delta starter. दोस्तों स्टार्टर को प्रवर्तक भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, रोटरी कन्वर्टर में एसी और डीसी को किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों एसी और डीसी को यांत्रिक शक्ति के माध्यम से शाफ्ट का घूर्णन करके, यांत्रिक शक्ति के माध्यम से शाफ्ट को घूर्णन करके प्राप्त किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, फॉरवर्ड बायसिंग में पी टर्मिनल सकारात्मक से जुड़ा होता है और एन टर्मिनल किससे जुड़ा होता है? तो वह ऋण छोर से जुड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, सुधार अर्थात रेक्टिफिक रेक्टिफिकेशन के उपयोगों में से एक है, तो वह डायोड। क्या है? डायोड। अगला क्वेश्चन है, संपीड़ित कार्बन पाउडर और एक उपयुक्त रेजिन बंधक युक्त प्रतिरोधों को कहा जाता है, तो उन्हें कहा जाता है कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोध, कार्बन कंपोजिशन प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन है, इंटरपोल पद्धति में इंटरपोल्स को मुख्य पोलों के बीच रखा जाता है ताकि स्पार्किंग कम हो सके, क्योंकि स्पार्किंग कम हो सके। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, को हासिल करने के लिए डीसी जनरेटर समांतर क्रम में चलाए जाते हैं, तो उच्च विश्वसनीयता, उच्च विश्वसनीयता को हासिल करने के लिए डीसी जनरेटर समांतर में चलाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पी टाइप में डोपिंग के लिए निम्नलिखित सामग्रियों में किस एक का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसमें गैलीलियम भी होता है तथा इंडिनियम भी होता है, ये दोनों ही पी पदार्थ होते हैं। तो दोस्तों इस इन दोनों में से कोई भी हो सकता है, दोनों ही पी पदार्थ के होते हैं, तो दोनों ही करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, तड़ित रोधक को फेरने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों उस, उसके लिए सर्ज डाइवर्टर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वितरण ट्रांसफार्मर का द्वितीयक पक्ष को भूयोजन कर दिया जाता है, क्यों? क्योंकि धरती मशीन और मानव जीवन को सुरक्षा प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, ओम मीटर जो सीधे एक सर्किट के प्रतिरोध को ओम में माप सकता है, निम्नलिखित में से किससे निहित होता है? तो वह होता है मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर।
अगला क्वेश्चन है, एक अल्टरनेटर का वोल्टेज विनियमन कम होता है जब लोड सर्किट में होता है, तो वह घटता हुआ पावर फैक्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो कन्वर्टर जिसमें डीसी जनरेटर और एसी मोटर को यांत्रिक रूप से युग्मित किया जाता है अर्थात कपलिंग किया जाता है, उसे किस रूप से जाना जाता है? तो दोस्तों उसे मोटर और जनरेटर सेट के नाम से जाना जाता है, मोटर जनरेटर सेट। अगला क्वेश्चन है, वे उपकरण जो तुल तुलनीय तरीके से उपयोग किए जाते हैं वे होते हैं, तो वे होते हैं वोल्ट वोल्टमीटर और आवृत्ति मीटर। निम्नलिखित मोटर्स में से कौन उच्च दक्षता वाला है? तो वह होता है सिंक्रोनस मोटर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस में शुरुआती धारा को एक ऑटो ट्रांसफार्मर का उपयोग करके घटाया जाता है? तो वह होती है ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर। अगला क्वेश्चन है, किसी उप स्टेशन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उपयुक्त प्रकार का अर्थिंग है? तो वह है पाइप अर्थिंग। अगला क्वेश्चन है, किसी कुंडली का वो हिस्सा जो एक स्लॉट में रहता है उसे कहा जाता है, तो दोस्तों उसे कुंडली साइड कहा जाता है। यदि उल्टी ढलान की मात्रा एक निश्चित मान से अधिक बढ़ जाती है तो धारा की तीव्रता अचानक बढ़ जाती है, इसे किस रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों इसे सहसंयोजक बांध के टूटने के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, डायोड को द्विध्रुवीय साधन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है क्योंकि उनके माध्यम से धारा का चालन दोनों छिद्रों और मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर प्रतिक्रिया आर्मेचर विद्युत धारा द्वारा किस पर निर्माण किए गए चुंबकीय क्षेत्र का एक प्रभाव है? तो वह है क्षेत्र फ्लक्स पर निर्माण किए गए चुंबकीय क्षेत्र का एक प्रभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसी सर्किट में अगर विरोध शून्य है तो पावर फैक्टर होता है, तो पावर फैक्टर इकाई होता है अर्थात एक होता है।
निम्नलिखित में से कौन एक युग्मित एम्पलीफायर से संबंधित है? तो वह प्रत्यक्ष युग्मित एम्पलीफायर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसी उत्पादन करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक इन्वर्टर पर आधारित होता है, किस पर आधारित होता है? तो वह होता है एक ऑसिलेटर सर्किट पर। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, वो ट्रांसफार्मर जिसमें एक ही कुंडली प्राथमिक और द्वितीय दोनों कुंडलियों का कार्य करती है वह कहलाता है, तो वह ऑटो ट्रांसफार्मर कहलाता है। चुंबकीय बल के पीछे फ्लक्स घनत्व का रहना कहा जाता है, तो दोस्तों वह होता है हिस्टेरेसिस। अगला क्वेश्चन है, किसी मोटर में बल आघूर्ण फ्लक्स तथा धारा के मान के गुणनफल के समानुपाती होते हैं, तो वह होता है चुंबकीय संतृप्ति बिंदु मान के गुणनफल के समानुपाती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से को क्या एक अच्छे विसंवाहक का लक्षण है, इंसुलेटर का लक्षण है? तो इसका लक्षण है इसका विशिष्ट प्रतिरोध उच्च होना चाहिए, अर्थात प्रतिरोधकता उच्च होनी चाहिए। शाफ्ट लोड को अव्यवस्थित किए बिना निम्नलिखित विकल्पों में से किसके द्वारा एक सिंक्रोनस मोटर के पावर फैक्टर को बदला जा सकता है? तो क्षेत्र उत्तेजना को बढ़ाकर पावर फैक्टर को बदला जा सकता है। वह मोटर जिसमें फील्ड सीरीज वाइंडिंग द्वारा फील्ड वाइंडिंग का विरोध होता है कहलाता है डिफरेंशियल मोटर। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक नो लोड स्थिति में एक अल्टरनेटर द्वारा उत्पन्न है उत्पन्न ईएमएफ उसके बराबर होता है, तो वो होता है टर्मिनल वोल्टेज की, टर्मिनल वोल्टेज की। एक नियंत्रक प्रणाली के थायरिस्टर पर कम वोल्टेज ड्रॉप के कारण दक्षता उच्च होती है, दक्षता उच्च होती है। दोस्तों लाइक करना ना भूले, फटाफट लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, डीसी मोटर में गति पर नियंत्रण द्वारा क्षेत्र या आर्मेचर प्रतिरोध का परिवर्तन ना कर के उपयोग किए गए वोल्टेज को बदल कर प्राप्त किया जाता है, तो वह होता है प्रयुक्त वोल्टेज में बदलाव, प्रयुक्त वोल्टेज में बदलाव। अगला क्वेश्चन है, किसी डीसी जनरेटर में अधिकतम ईएमएफ तब उत्पन्न होता है जब प्रवाह अर्थात फ्लक्स के परिवर्तन की दर अधिकतम हो। अगला क्वेश्चन है, एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट पूरा करने और तोड़ने के लिए किया जाता है, तो वह होता है स्विच। स्विच का उपयोग इलेक्ट्रिक सर्किट पूरा करने और तोड़ने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र किसी उपकरण के मध्य प्रतिरोध को मापने के लिए उपयोग किया जाता है? तो वह है ओम मीटर, ओम मीटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस इंसुलेटर बड़ी विद्युत मशीनों में शीतलक के रूप में उपयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है। को मिक्सर ग्राइंडर के सार्वभौमिक मोटर में उपयोग किया जाता है? तो दोनों फील्ड वाइंडिंग और आर्मेचर वाइंडिंग का उपयोग किया जाता है। किसी माध्यम नियंत्रक और उपभोक्ता उपकरण युक्त युक्त एक सर्किट को कहते हैं, तो उसे कहते हैं एक बंद सर्किट अर्थात क्लोज्ड सर्किट। भूयोजन के निम्नलिखित किस तरीकों में कास्ट आयरन पाइप की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों इसका आंसर है पाइप अर्थिंग। एक चक्कर में किसी एसी के ईएमएफ या विद्युत धारा के सर्वोच्च मान को कहा जाता है पीक वैल्यू, पीक वैल्यू अर्थात शिखर मान। अगला क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर जो केवल उच्च धनात्मक गेट वोल्टेज के साथ वृद्धि मोड पर चलाए जाते हैं कहलाते हैं मोसफेट, मोसफेट। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कोई भी सवाल हो तो सवाल कर सकते हो। Thanks for watching.